हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel next exam study IQ पर। आज है 21 अप्रैल 2021 और हम आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, जो कि आपकी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में चीनी भाषा दिवस कब मनाया गया है? तो 20 अप्रैल को चीनी भाषा दिवस मनाया गया है और यह दिवस मनाया क्यों जाता है? तो इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य है चीनी भाषा, साहित्य और कविताओं के महत्व पर प्रकाश डालना। और इस दिवस को सर्वप्रथम संयुक्त राष्ट्र द्वारा 12 नवंबर 2010 को मनाया गया था, लेकिन बाद में इसे 2011 से प्रतिवर्ष 20 अप्रैल को मनाए जाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोरोना उपचार हेतु सैन्य संसाधनों का उपयोग करने की घोषणा की है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार द्वारा कोरोना उपचार हेतु सैन्य संसाधनों का उपयोग करने की घोषणा की गई है। और यह घोषणा इसलिए की गई है क्योंकि मध्य प्रदेश में कोरोना रोगियों की संख्या में बहुत तेज़ गति से वृद्धि हो रही है और अस्पतालों में भी जगह कम पड़ रही है, इसलिए राज्य सरकार ने इन रोगियों को सैन्य अस्पतालों में भर्ती किए जाने का निर्णय लिया है। बात करते हैं मध्य प्रदेश राज्य के बारे में। तो मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। और मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं मोहम्मद रफीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ट्विटर का डायरेक्टर ऑफ इंजीनियरिंग नियुक्त किया गया है? तो अपूर्वा दलाल को ट्विटर का डायरेक्टर ऑफ इंजीनियरिंग नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत से आने वाले जाने वाले सभी तरह की उड़ानों को स्थगित कर दिया है? तो हांगकांग द्वारा भारत से आने जाने वाली सभी तरह की उड़ानों को स्थगित कर दिया है। और यह फैसला हांगकांग ने भारत में बढ़ते कोविड मामलों को देखते हुए लिया है। और इसी के साथ ही हांगकांग ने पाकिस्तान और फिलीपींस देश की उड़ानों पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा राज्य में पर्यटकों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो यह मेघालय राज्य सरकार द्वारा राज्य में पर्यटकों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की गई है और यह घोषणा राज्य में बढ़ते कोविड मामलों को मद्देनजर रखते हुए की गई है। बात करते हैं मेघालय राज्य के बारे में। तो मेघालय की राजधानी है शिलोंग, मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक और मेघालय हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं विश्वनाथ सोमादेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना लॉन्च की गई है? तो केंद्रीय रेल और वाणिज्य उद्योग मंत्री पीयूष गोयल द्वारा स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना लॉन्च की गई है और इस योजना के तहत नए स्टार्टअप्स को बाजार में निवेश बढ़ाने व उन्नति करने हेतु वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट स्थगित कर दिया गया है, इसका आयोजन कहाँ किया जाना था? इसका आयोजन दिल्ली के केडी जादव इंडोर हॉल में किया जाना था और इसे दिल्ली में कोरोना के मामले एकदम से बढ़ने के कारण फिर से स्थगित कर दिया गया है। बात करते हैं दिल्ली के बारे में। दिल्ली की राजधानी है नई दिल्ली, मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल और दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं धीरू भाई नरन भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने वित्तीय फर्मों के लिए दुनिया का पहला जलवायु परिवर्तन कानून बनाया है? तो न्यूजीलैंड देश द्वारा वित्तीय फर्मों के लिए दुनिया का पहला जलवायु परिवर्तन कानून बनाया गया है, जिसके अंतर्गत व्यवसायों के प्रदूषण स्तर की जांच की जाएगी और पता किया जाएगा कि यह व्यवसाय किस हद तक जलवायु परिवर्तन को प्रभावित करते हैं। बात करते हैं न्यूजीलैंड देश के बारे में। तो न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन, प्रधानमंत्री हैं जसिंडा ऑर्डन और न्यूजीलैंड की करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा ऑक्सीजन वितरण प्रणाली विकसित की गई है? तो डीआरडीओ द्वारा ऑक्सीजन वितरण प्रणाली विकसित की गई है, जिसमें कि अत्यधिक ऊंचाई पर सेवारत सैनिकों और कोविड रोगियों हेतु प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन की आपूर्ति की जाएगी। बात करते हैं डीआरडीओ के बारे में। डीआरडीओ की फुल फॉर्म है defence research and development organisation, Hindi में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। और डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी और डीआरडीओ का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और डीआरडीओ के प्रेजेंट टाइम के चेयरमैन है doctor G Satish Reddy. Next question है, हाल ही में किसे लघु उद्योग विकास बैंक यानी सिडबी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो शिव सुब्रमण्यम रमन को लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। बात करते हैं सिडबी के बारे में, तो सिडबी की स्थापना 2 अप्रैल 1990 को की गई थी। इसका मुख्यालय लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है और सिडबी के प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष हैं शिव सुब्रमण्यम रमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश द्वारा कोविड टीकों के आयात शुल्क माफ करने की घोषणा की गई है? तो भारत देश द्वारा कोविड टीकों के आयात पर लगने वाले 10% शुल्क को माफ करने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने भारत दौरे को स्थगित कर दिया है? तो ब्रिटेन देश के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन द्वारा भारत दौरे को वापस स्थगित कर दिया गया है और यह दौरा भारत में बढ़ते हुए कोविड मामलों को मद्देनजर रखते हुए स्थगित किया गया है। और इससे पहले भी ब्रिटेन में दूसरी लहर, जो कोरोना की दूसरी लहर थी, उसका प्रकोप ज़्यादा होने के कारण ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के दौरे को स्थगित कर दिया गया था। बात करते हैं ब्रिटेन देश के बारे में, तो ब्रिटेन यूरोप महाद्वीप में स्थित है। ब्रिटेन की राजधानी है लंदन और प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन और ब्रिटेन की करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग।
तो ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। और दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। जय हिंद।